नमस्ते बच्चों आज हम पड़ेंगे तीन वर्डवाले सब्धू को पड़ लिए चित्रों के साथ पड़ा है आज हम तीन वर्डवाले सब्धों को जोड़ न सेकेंगे यह आपकी बुक में दिया हुआ है पेज नमबर 73 पेज़ नमबर में अब्यास 3 आप आप इनको बू अर्गों को शब्री हुए, प्लस लगार दी हुए, हमको प्लस हटा करें तो यहां पर लिखना है यह क्या वांचो? न इसको हम न रही पढ़ेंगे इसको, बेन मात्रा वाले शाच्ञें को हम उपढ़ेंगे न म क क क क्या मना ये ? न मा कु फिला सब्सक्राइब कर अबनेक्स को लिएका शाब्द क्या माना न मा कु यह क्या है रिश्चु ज क्या है जापट जापट क्या है जापट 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 करकू करकू इसको आपने मिलाका लिगा तो क्या आपना ये करकू हावान मिलता कर दो हावान शरल मिलकर क्या आपना वच्चु ये सारल लहर मिलकर आपना लहर पलत क्या आपना ये पलत वचन क्या आपना ये विखकर वचन आया मिलकर सारल ये बिन मारता वाई शब्चे आप पलस को अटागा शब्दों को जोड़का लिखा आये शको भड़ों को जोड़का नमाक आपना ये जपत मिल्का क्या वह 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 भर र मिलकर क्या बना लेहर पा ला त मिलकर क्या बना पा लाट वा चा न मिलकर क्या बना वर्चाणर माय वर्ण समाइने आज हमने तीन वर्ण वाले शब्दों को जोड़ना सीखा, यह प्लस अटाकर कैसे लिखते हैं, हमने यह सीखा, प्लस को आपने अगर नाय शब्दों मना नमा, इस तरीके से आप घर-बर में अच्छे से इसको पढ़ना और अच्छे से याद करना, ओके बच्चो, आप आपने कीसी रवर्णों की कोपी में तीन वर्ण वाले शब्दों को जोड़िए, कि हैडिंग डालेंगे, और यह पूरे दस की दस वर्ण अपनी कोपी में साथ और सुन्दा राइटिंग में लिखोगे, ओके बच्चो और पढ़ना जरूब आपके बुक में दिया है, उसमें पढ़ने की कोशिश करना और पढ़ना, ओके थेंक यू,